इन्ट्यूशन या पूर्वा अभास को बाबा की टचिंग कह सकते हैं परमपिताप परमात्मा इन्ट्यूशन और पूर्वा अभास के इस अंतर को के टचिंग में और पूर्वा अभास में क्या अंतर है इसको समझना है पुर्वाभास टचिंग भी हो सकती है क्योंकि परमात्मा के मार्ग पर चल रहे हैं तो हम जो भी काम करें हमें परमात्मा की तरफ से टचिंग हो जाए कि करना है या नहीं करना है और टचिंग नहीं भी हो सकते पर तो हम ये निरने कैसे करें कि परमात्मा के द्वारा पुर्वाभास हुआ है या परमात्मा की डारेक्शन के बिना ही पुर्वाभास हो रहा है किदा सा सेंपल सा कर्मों की गति को यहां पर समझना है कि मैं परमात्म डारेक्शन पर कर्म कर रहा हूँ तो सत्कर्म, अकर्म, स्रेष्ट कर्म और यदि मैं परमात्म डारेक्शन पर कर्म नहीं कर रहा हूँ तो विकर्म ठीक इसी परकार पुर्वाभास ये परमात्मा की द्वारा टचिंग है या नहीं ये आपको तभी लगेगा कि जो कुछ भी होने जा रहा है वो परमात्म, नियम, डारेक्शन के अनुसार होने वाला है यदि वो परमात्मा के नियम या डारेक्शन के अनुसार होने वाला नहीं है तो वो परमात्मा के बारा टाचिंग नहीं है परमात्मा किसी भी परकार की उल्टी टचेंग नहीं दे सकता बचने के लिए गलत रास्ते का डारेक्शन नहीं दे सकता शोटकट रास्ता कोई दूसरा ही बता सकता है परमात्मा नहीं बता सकता अब आप उसे कैसे लेते हो, क्या लेते हो, मानते हो, नहीं मानते हो, वो आपका पार्ट है पंतु, wrong intuition, wrong पुर्वाभास, जो बाप के direction के अनुसार नहीं है, वो बाप का नहीं है वो किसी का भी हो सकता है, आपका अनुवव हो सकता है, आपकी सुनी हुई बाते हो सकती है आपकी देखी जानी हुई बाते हो सकती है, किसी जनम की आपके बुद्धी में पड़ी हुई बाते हो सकती है वो कैसे भी आ सकती हैं परन्तु बाप के डारिक्शन के अनुसार उसे आप चेक कर सकते हैं क्या ऐसा करने के लिए परमात्मा ने कभी डारिक्शन दिया है वो करने के लिए सरवांत सुखाए है क्योंकि परमात्मा के डारिक्शन जो होते हैं वो सब को सुख देने वाले होते हैं उसको करने से मुझे या किसी भी आत्मा को दुख पहुंसता है तो वो परमात्मा का डारिक्शन नहीं है तो इस परकार से आप उस पुर्वा भास को समझ सकते हैं कि ये बाबा की टचिंग है या नहीं है ओ शैंति विस्तार से समझना हो तो प्रजा पिता ब्रमा कुमारीज इश्वरिय विश्व विद्याले से संपर्क करे और यदि आपका कोई प्रशन हो तो 9213106986 पर संपर्क करे अपना क्वेस्चन वाट्सेप कर सकते हैं ओम शांद